Sporting the Errors section से आज हम discuss करेंगे Part 4 जिसमें हम Adjective से जुड़ी वी Errors को discuss करेंगे उनको solve करेंगे और देखेंगे कि क्या-क्या Rules होते हैं Adjective से जुड़े हुए ताकि Errors को हम easily find out कर सके Adjective जिसे हम Hindi में possession केते हैं क्या होते हैं किस तरह से इनका use किया जाता है आगे हम discuss करेंगे और जैसा मैंने आपको बताया हुआ है इस section में हम theoretical part complete नहीं करेंगे वो आप बच्पन से पढ़ते हुए आ रहे हैं सिर्फ हम problems को discuss करेंगे और problems के साथ में किस किस तरह के rules होते हैं वो देखेंगे I hope friends आपको मेरे previous videos इस section से अच्छे लगे होंगे आपने उनको पसंद किया होगा जिन viewers ने वो videos नहीं देखे हैं part 1 से लेकर part 3 तक exporting the errors section से और other videos भी अगर आप देखना चाते हैं तो यहाँ पर click करके आप उन्हें देख सकते हैं और हमारे इस channel को subscribe करने के लिए आप यहाँ पर click करें जब आप subscribe button पर click करेंगे पास में एक bell का symbol आपको दिखाए देगा उस पर भी आपको click करना है ताकि जब भी कोई नया वीडियो हम upload करेंगे इस channel पर तो उसका notification आपको मिल जाएगा आप उस video को miss नहीं करेंगे फ्रेंज आपको मेरा वीडियो पसंद आए आपके लिए helpful हो तो like button पर click ज़रू कीजेगा जो thumbs up वाला icon है उस पर click ज़रू कीजेगा share कीजेगा इस video को अपने दोस्तों के साथ में और comment कीजेगा तो start करते हैं आज की class hello friends मेरा नाम है समीर गलोत the tube guru में आप सभी का स्वागत है spotting the air section से part 4 adjective friends traditional grammar में determiners और adjective को साथ में ही discuss किया जाता है determiners adjective का ही part होते हैं ठीक है determiners जिने हम हिंदी में निर्धारक केते हैं मिर्धारक या फिर निश्यात्मक शब्द जो quantity बताते हैं और adjective जिने हम हिंदी में क्या केते हैं decision determiners निर्धारक शब्द जैसे a, in, the, some, all, few, a few, little, the little इस तरह के शब्द सारे ही determiners होते हैं और a, in, d जिने हम articles भी केते हैं वो भी determiners ही होते हैं बात इस पार्ट में हम adjective की करेंगे क्योंकि adjective में determiners भी साथ में आते हैं इस वज़े से ये part भी हमारा complete होगा adjective से हम decision केते हैं क्या होते हैं संग्या या सरवनाम की विशेस्था बताने वाले शब्द an adjective describe noun और pronoun ठीक है noun और pronoun की जो सब्द विशेस्था बताते हैं उनको हम क्या कहते हैं adjective केते हैं और adjective noun से पहले और noun के बाद में यूज किये जा सकते हैं ठीक है determiners को हमेशा noun से पहले ही यूज किया जाएगा अगर difference की बात हम करें तो determiners noun से पहले ही हमेशा यूज होंगे adjective noun से पहले और noun के बाद में यूज हो सकते हैं ठीक है एक्जाम्पल के तरुपर देखिए, he is a lazy person, ठीक है, यहाँ पर देखिए, a determiner है, article है, ठीक है, determiner है, और lazy जो है, word adjective है, जो की noun की विश्यस्ता बता रहा है, noun क्या है, यहाँ पर person, वेक्ति जो है, वो आलसी है, वहाँ वेक्ति आलसी है, ठीक है, तो यहाँ पर adjective भी है, determiner भी है, article a, next example देखिए, she is good girl, अब यहाँ पर आप देखिए, adjective लगा हुआ है, ठीक है, good, यानि अच्छी या अच्छा, तो girl की बात यहाँ पर हो रही है, noun क्या है, girl है, और क्या है, वेक्यांस, वहाँ लड़की अच्छी है, तो शब्द जो है, noun से पहले यूज हो रहे हैं, कहीं बार adjective वर्ब के बाद में भी यूज होते हैं, जहाँ पर noun की उन्हें आउशकता नहीं होती है, जैसे की linking verbs होती है, be, get, become, तो इन verbs के बाद में भी adjective यूज किया जाता है, और noun की जरुरत वहाँ पर नहीं रहती है, जैसे, it looks good, ठीक है, it looks good, his food smells, avasome, तो यहाँ पर good भी adjective है, avasome भी adjective है, तो देखिए, आप looks, verb है, smells, verb है, और sensory verbs है, जिनके पीछे हमने adjective यूज किया है, और यह sentence भी correct है, तो adjective, noun से पहले noun के बाद में यूज हो सकते हैं, verb के बाद में भी यूज हो सकते हैं, जहाँ पर noun की हमें requirement नहीं रहती है, और जैसा मैंने आपको बताया हुआ है, theoretical part हम complete नहीं करेंगे, क्योंकि उसे आप बच्पन से read करते हुए आ रहे हैं, कम से कम six last नहीं तो आपने उसको पढ़ना सुरू कर जा था, grammar को पढ़ना सुरू कर जा था, सरह theoretical आपने पढ़ा हुआ है, लेकिन यहाँ पर हम सिर्फ problems को discuss करेंगे, देखेंगे, क्या-क्या errors, adjective की उनमें हैं, और क्या-क्या rules हैं, जिनकी वज़े से उन errors को हम find out कर सकते हैं, और sentence को correct कर सकते हैं, तो देखते हैं इस part से, first problem, Kolkata is further from Alvar than Jepur, the capital of Rajasthan, sentence में चार part हमें दिये गए हैं, A, B, C, D, देखते हैं कि error किस part में हैं, और process को आप ध्यान में रखिएगा, क्या करना है आपको, जब भी आपको screen पर question दिखे, खुझ से आपको try करना है, कि किस part में error है, error को find out करना है, और साथ में कोशिस ये भी करनी है, कि sentence को correct किस तरह से किया जा सकता है, ठीक है, तो देखते हैं कि error किस part में है, यहाँ पर कोलकता is further लिखा हुआ है, और sentence का जो meaning निकल रहा है, वो distance से related निकल रहा है, further word का मतलब आगे होता है, ठीक है, आगे बढ़ने के इसाफ़ से further का word use किया जाता है, जब बार distance ही हो रही हो, तो इसी तरह का एक similar word है, उसे use किया जाएगा, जो कि है further, ठीक है, तो यह लगबग लगबग से में सिर्फ एक ही later का difference है, और इससे इनका अर्थ बज़र जाता है, further का अर्थ कभी कबार आगे के अर्थ में भी होता है, लेकिन distance के हम बात करें, तब अधिक दूर के अर्थ में इसका use होता है, तो यहाँ पर जो sentence है, उसके according, further ना आकर, कौन सा word आना चाहिए, further, ठीक है, तो statement रहेगा क्या, कोलकता is further from Alvar than Jayapur, the capital of Rajasthan, कोलकता Alvar से अधिक दूर है, comparison करें हम Jayapur से, जो की राजधानी है, राजस्तान की, ठीक है, तो यहाँ पर सिर्फ एक ही later से difference है, अर्थ में, और इसी तरह की errors हम से पूशी जाती है, ताकि हम confusion में रहें, ठीक है, इनमें कुछ ज़्यादा difference नहीं है, सिर्फ एक ही later का difference है, अगर इनका अर्थ हमें मालू है कि exact इनको use कहां पर किया जाता है, तब जाकर हम इस error को बता सकते हैं, further जो है, वो far की comparative degree है, ठीक है, positive, comparative और superlative तीन degree होती है, far positive degree है, further comparative degree है, ठीक है, तो यहाँ पर हमारे पास में error किस पार्ट में है, part A में है, और इसी को हम right mark करेंगे, ठीक है, जिस पार्ट में error होती है, उसी option को mark किया जाता है, तो यह हमारा first question complete हो गया, अब next question देखते हैं, question number two, problem number second, रमेज is smarter enough to get selected for this post without any recommendations, तो रमेज किसी भी सिफारिस के बिना इस पत पर चुने जाने के लिए काफी होश्यार है, रमेज इतना होश्यार है कि वो इस पत पर चुना जाएगा, वो भी बिना सिफारिस के, ठीक है, यह इसका हिंदियान वाद हुआ, बात करते हैं, error की, error किस पार्ट में है, the message is smarter enough to get, अब यहाँ पर आप देखिए, एक general rule है कि enough word के साथ में हमेशा positive degree आएगी, यहाँ पर word क्या है smarter जो की competitive degree है, तो सिर्फ smarter ना आकर यहाँ पर smart word use होगा, जो की positive degree का होगा, rule क्या है, enough के साथ में हमेशा आप positive degree का use करेंगे, कुछ example आप देखिए, जिनसे और ज़्यादा clear हो जायेगा, is your coffee hot enough, अब यहाँ पर आप देखिए, enough word है, और जिसके साथ में hot word आया हुआ है, जो की positive degree का है, competitive degree hotter, ठीक है, और superlative degree क्या हो जाती होटेस्ट, तो enough के साथ में में हमेशा positive degree का word आएगा, एक और example आप देखिए, he didn't work hard enough, क्या मतलब हुआ इसका, उसने परियाप्त मेहनत नहीं की, तो यहाँ पर भी enough के साथ में positive degree का word है, hard, तो general rule है, इसे ध्यान में रखिएगा, enough के साथ में positive degree का इस्सेमाल किया जाता है, अब next problem देखिए, यहाँ पर कौन सा option right होगा, option है, क्योंकि इसी पार्ट में error है, अब next question देखते हैं, question number three, he said, Priyanka is the most unique singer of our college, उसने कहा, Priyanka हमारे college की सबसे अनोखी गाईका है, ठीक है, अधित्या गाईका है, देखते हैं कि error किस पार्ट में है, he said, Priyanka is the most unique singer, अब यहाँ पर unique word आया हुआ है, और उसके साथ में the most लगा हुआ है, अगर आपको ध्यान हो, कुछ adjectives ऐसे होते हैं, जो खुद superlative degree की तरह use होते हैं, जैसे, unique, full, whole, square, complete, universal, etc., तो कुछ adjectives ऐसे होते हैं, जो superlative degree की तरह use होते हैं, तो most लगा कर इन्हें superlative degree में change नहीं किया जाना चाहिए, और नहीं more लगा कर आप इन्हें competitive degree में change करें, ठीक है, तो more unique आप लिखते हैं, वो गलत होगा, ठीक है, more unique आप लिखते हैं, वो गलत होगा, more full आप लिखते हैं, वो भी गलत होगा, most full आप लिखते हैं वो भी गलत होगा और most complete आप लिखते हैं वो भी गलत होगा यानि कि इन words के साथ में आप most और more words लगा कर इन्हें change करने की कोशिस ना करें क्योंकि ये words super relative degree की तरह ही use होते हैं ठीक है तो यहां पर error तो हमने find out कर ली error को remove किस तरह से किया जाए sentence को correct किस तरह से किया जाए यहां से the most word हट जाएगा ठीक है correct sentence क्या होगा he said Priyanka is unique singer of our college तो इस sentence में कौन से part में error है पार्ट B में और इसी को हम कैज़ मार्ग करेंगे अब देखते हैं next problem problem number four this shirt is comparatively better than that we saw in corner shop yesterday तो देखे क्या लिखा हुआ है यह shirt तुलनात्मक रूप से बहतर है जो हमने कल corner वाली shop में देखी थी जो shirt हमने कल corner वाली shop में देखी थी उससे तुलनात्मक रूप में काफी बहतर है यह shirt देखते हैं कि error किस पार्ट में है the shirt is comparatively better तेकि यहाँ पर word comparatively use हुआ है और comparatively word के साथ में positive degree use की जाती है ठीक है इससे का rule हमने just देखा था एक और word आया था enough के साथ में positive degree का use किया जाता है इसी तरके से comparatively word के साथ में भी positive degree का use किया जाता है तो यहाँ पर अगर sentence को हमें correct करना है ठीक है sentence को अगर हमें correct करना है तो better की जगा पर हम good use करेंगे क्या हो जाएगा sentence this chart is comparatively good than that we saw in corner shop yesterday या फिर दूसरा तरीका क्या हो सकता है आप comparatively word को हटा दें सिर्फ better रहने दें तब भी यह sentence correct रहेगा this chart is better than that we saw in corner shop yesterday ठीक है तो यह error बी पार्ट में है एरर क्या है यह मैंने आपको बता दिया है और किस तरह से हम sentence को correct कर सकते हैं दो तरीके हैं वो दोनों ही I hope आपने समझ लिये हैं तो यहाँ पर कौन सा option हम mark करेंगे option B अब next problem देखिए problem number 5 a lot of books on English grammar are available with me but this one is the best तो अंग्रेजी व्याकरण पर बहुत सारी पुस्तके मेरे पास उपलब्ध हैं लेकिन यह सबसे अच्छी है यह तो हुआ हिंदी अनुवाद इस sentence का देखते हैं error किस पार्ट में है a lot of books ठीके first ही पार्ट में error दी गई है यहाँ पर लिखा हुआ है a lot of जो की नहीं लिखा जाता है या तो आप यूज करेंगे a lot of या फिर आप यूज करेंगे a lot of ठीके दोनों में से आप कुछ भी यूज कर सकते हैं दोनों का मतलब सेम होता है लेकिन a lot of नहीं लिखा जाता है a lot of, lots of का use countable और uncountable noun दोनों के साथ में ही किया जाता है यहाँ पर मैं आपको ये भी बता दूँ कि countable noun अगर आप यूज कर रहे है countable noun अगर आप यूज कर रहे हैं तो वो plural होनी चाहिए बहवचन होनी चाहिए जो भी संग्या आप यूज कर रहे हैं ठीके अगर countable है तो जिसे गिना जा सके अगर uncountable है तो आप singular form भी उसकी यूज कर सकते हैं ठीके singular form उसकी यूज कर सकते हैं एक्जाम्पल आप देखिए, there are a lot of cars, a lot of cars in the world. अब आप देखिए, यहाँ पर अगर car लिखा जाता, तो यह sentence correct नहीं होता, incorrect sentence होता, क्योंकि a lot of cars के साथ में अगर countable noun नह रही है, तो उसका polar form साथ में यहाँ पर होना चाहिए, तो cars हम यहाँ पर use करेंगे, car use नहीं करेंगे. एक और example आप देखिए, there is a lot of noise, तो noise जो है uncountable noun है, singular form इसकी use हो सकती है, a lot of की जगह पर आप lots of भी लिख सकते हैं, लेकिन a lot of word नहीं लिखा जाता है, यह गलत होता है, तो इसकी जगह पर आप a lot of लिखें या फिर lots of लिखें, इस sentence को correct करने के लिए, तो यहाँ पर error है, part a में, और इसी को हम right mark करेंगे, तो friends अब तक हम इस part से five questions discuss कर चुके हैं, उनको solve कर चुके हैं, उनमे errors क्या है, यह find out कर चुके हैं, और किस तरह से उनको correct किया जा सकता है, sentence को यह भी देख चुके हैं, I hope आपको अब तक मेरा ये वीडियो अ जरू कीजेगा, share कीजेगा इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ में, और comment जरू कीजेगा, comment आप करेंगे, तो मुझे पता लग पाएगा आपको ये वीडियो कितना पसंद आ रहा है, जिन वीवास ने subscribe नहीं किया हुआ है, अभी तक हमाई इस channel को, वो यहाँ पर click करक होगा क्या friends, जब भी कोई नया वीडियो हम upload करेंगे, उसका notification आपको email के तुरू मिल जाएगा, आप उस वीडियो को miss नहीं करेंगे, अब देखें, problem number 6, I told her that it would be all the more better if she herself talked the groom, क्या मतलब हुआ, मैंने उससे कहा कि अगर वह खुद दूले से बात करे, तो ये सब बहतर देखें, यहाँ पर error आपको मिल गई होगी कि किस पार्ट में है, क्योंकि काफी easily आप उससे find out कर सकते हैं, इस तरह का rule जो है हम पहले भी discuss कर चुके हैं, लेकिन एक other word के साथ में, I told her that it would be all the more better, देखें, बेटर एक competitive degree word है, ठीके, और उससे आगे the more लगा हुआ है, उससे में देखा था, कि unique word लिखा हुआ था, और उससे पहले the most लगा हुआ था, unique word खुद superlative degree की तरह use होता है, और better word competitive degree का है, तो उससे पहले the more लगाना गलत हो जाएगा, जिस तरीके से unique के पहले the most लगाना गलत हो जाएगा, उससी तरीके से better से पहले the more लगाना गलत हो जाए यहां पर the more नहीं आएगा क्योंकि better competitive degree का word है, तो sentence जो है, correct sentence वो क्या होगा, I told her that it would be all better if she herself talked to the groom, ठीक है, तो यहां पर कौन सा option हम write करेंगे, option C, क्योंकि इसी पार्ट में error दी गई है, अब next problem देखिए, problem number 7, she does not have some money to buy a new refrigerator, so she is worried, तो देखिए friends, अर्थ अगर हम इस sentence का निकाले तो वो क्या निकल रहा है, उसके पास refrigerator खरीदने के लिए कुछ पैसा नहीं है, इसलिए वो चिंतित है, तो यह कुछ सही नहीं लग रहा है, अर्थ के रूप में भी ठीक है, जो हमने अर्थ देखा, उसके साथ से क्यों है, क्योंकि एक वर्ड यहां पर आया हुआ है, उसकी वज़े से यह सही नहीं लग रहा है, सम मनी यूज होता है, लेकिन नेगेटिव वाक्चे में आप सम का यूज करेंगे, तो गलत होगा, यहां पर वर्ड यूज किया जाना चाहिए, जिसका अर्थ निकल है, इसलिए वर्ड चिन्तित है, तो नेगेटिव वाक्चों में सम वर्ड यूज नहीं होना चाहिए, एनी वर्ड यूज होना चाहिए, यह भी एक रूल है, जिसे आपको ध्यान में रखना है, अगर एनी वर्ड आप यूज नहीं करते हैं, तो इनफ वर्ड भी आप यू याप्त पैसा नहीं है, इस वज़े से वो चिंतित है, तो सम नहीं आएगा, एनी आप यूज कर सकते हैं, या फिर इनफ आप यूज यहाँ पर कर सकते हैं, तो एरर है, पार्ट बी में, इसे हम राइट मार्क करेंगे, जैखते हैं, नेक्स ट्विस्चन, नेक्स प्रोब्लम प्रोब्लम नमबर एट, तो आज कल मौसम ठंडा और अधिक ठंडा हो रहा है, यहाँ पर एरर आपको मिल चुकी होगी, मोर कोल्ड यहाँ पर लिखा हुआ है, मोर कोल्ड नहीं आना चाहिए, इसकी जगह पर वर्ड यूज होगा, कोल्ड ठीक है, कोल्ड जो की कंपेटिव डिगरी है, कोल्ड के लिए, मोर कोल्ड की जगह पर कोल्ड लिखा जाएगा, इस तरह के वाक्यों में, कंपेटिव डिगरी ओफ एड्जेक्टिव का प्रियोग निम्न तरीकों से होता है, देखिए आप एक्जाम्पल, वो मजबूत और मजबूत होता जा रहा है, ठीक है, तो यहाँ पर एक्जाम्पल देखिए, इस गेटिंग होटा एंड होटा, वोसम जो है, गर्म और गर्म होता जा रहा है, तो कंपेटिव डिगरी का इस्तमाल कुछ इस तरह से होगा, क्या आएगा यहाँ पर कोल्डर एंड कोल्डर, तो एरर है, पार्ट सी में, इसलिए इसको हम राइट मार्ग करेंगे, ठीक है, ओप्चिन के लिए, अब देखते हैं, नेक्ट चुश्चन, चुश्चन नमबर नाइन, Friends, इंडीड का मतलब होता है, वास्तव में, अर्थ के निकल रहा है, सेंटेंस का, सभी पुस्त के वास्तव में दिल्चस्पती, लेकिन वह एक अधिक दिल्चस्पती, देखते हैं, एरर किस पार्ट में है, और किस वज़े से है, अल दा बुक्स वर इंडीड इंटरेस्टिंग, बट टेट वन वाज, दा मोर इंटरेस्टिंग, यहां पर मोर वर्ड नहीं आएगा, इसकी जगह पर वर्ड आएगा, मोस्ट, ठीक है, कंपिट्रिव डिग्री, नमान का सुपलेट्रिव डिग्री में हमें इसे चेंज करना है, कारण क्या है, मोर की जगह पर मोस्ट हमने यूज क्यों किया है, यह मैं आपको बता दूँ, जब भी दो से अधिक वस्तूओं के साथ में तुनला हो, तो कंपिरिट्रिव डिग्री का यूज ना करके, हम करते हैं, जब भी दो से अधिक वस्तूओं के बीच कंपिर किया जाए, तो उस केस में आप कंपिरिट्रिव डिग्री इस्तमाल नहीं करेंगे, उसकी जगह पर इस्तमाल करेंगे कौन सी सुपलेट्रिव डिग्री, तो यहां पर मोर ना आकर क्या वर्ड आएगा, मोस्ट एक सेंटेंस में लिख रहा हूं, देखेगा आप, बताईएगा कि वो करेक्ट है या इनकरेक्ट, विच इस बेटर, टी, कोफी, और मिल्क, अब बताईए आप कि यह जो सेंटेंस है, क्या करेक्ट है या फिर इनकरेक्ट है, तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं, यहां पर तीन वस्तवे हैं, टी, कोफी, मिल्क, इनके बीच में कमप्रिजन हो रहा है, दो से जादा है, इस वज़े से कमपेटिव डिग्री यहां पर यूज नहीं होगी, सुपरेटिव डिग्री यहां पर यूज होगी, तो सेंटेंस जो करेक्ट रहेगा, वो क्या रहेगा, पार्ट में है, पार्ट D में, इस क्योस्चन के लिए, इस प्रोब्लम के लिए कौन सा उप्चिन राइट होगा, उप्चिन D, अब नेक्स प्रोब्लम देखिए, प्रोब्लम नमबर 10, तो क्या मतलब हुआ इस सेंटेंस का, वहां के अवल दो यूद्धा थे, लेकिन प्र इस एंड एवरी वर्यर वाज एक्वल टू सिक्स परसंस, अगर आपने एक रूल पड़ा हो, इस एवरी, इस एवरी से जुड़ा हुआ, तो इजीली आप यहां पर एरर फैंड आउट कर पाएंगे, कि एरर जो है, पार्ट B में है, किस वज़े से है, यहां पर दो परसंस को कंपेर किया जारा है, तो परसंस की बात हो रही है, उनके लिए इस एन एcken एवरी यहां पर लिखा गया है, और ईच एन एवरी यूज होता है, दो से अधिक के लिए, तो इच एन एवरी की जगर आप यहां पर यूज करेंगे, एच जो की यूज होगा, दो वेक्तियों या फिर दो वस्तों के लिए जबकि एवरी और इच एवरी आप इस्तमाल कर सकते हैं यूज कर सकते हैं दो से अधिक के लिए तो ध्यान रखेगा इस रूल को इच का यूज आप करेंगे दो वक्तियों वस्तों के लिए जबकि एवरी या फिर इच एवरी का इस्तमाल आप करेंगे दो से अधिक के लिए तो एरर है इस सेंटेंस में पार्ट भी में इस वज़े से इस क्योशन के लिए इस प्रोब्लम के लिए उप्चन भी राइट रहेगा तो फ्रेंस अब तक हम इस पार्ट से टेन क्योशन कंप्लिट कर चुके हैं और डिफरेंट डिफरेंट क्योशन में हमने डिफरेंट डिफरेंट डूल्स को जाना एडजेक्टिव से जुड़े वे डिफरेंट डिफरेंट डूल्स को जाना और उन्हीं की वज़े से यह find out कर पाए कि error क्या है और किस तरह से उसे remove किया जा सकता है अगर आपको किसी भी point पर और मेरा वीडियो अच्छा लग रहा है तो like बटन पर click जरूर कीजेगा share कीजेगा इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ में और comment कीजेगा जिन वीवर्स ने subscribe नहीं किया हुआ है हमाई इस channel को यहाँ पर click करके इसे subscribe कर लें ताकि daily आपको एक नया वीडियो देखने को मिले तो subscribe करने के साथ में जो पास में बेल का symbol आएगा उस पर भी आपको click करना है तो आप जब भी कोई नया वीडियो अपलोड होगा उसका notification पास सकेंगे और उस वीडियो को miss नहीं करेंगे अब 11 प्रोग्लम देखिए राम इस जूनियर देन शाम एंड राम इस ओल्डर देन गनेश क्या मतलब हुआ राम शाम की तुलना में जूनियर है और राम गनेश की तुलना में बड़ा है या फिर हम कह सकते हैं बूड़ा है तो देखते हैं error किस पार्ट में है राम इस क्यों नहीं आएगा क्योंकि कुछ वर्ड जैसे की जूनियर सीनियर प्लियर इस तरह के वर्ड के साथ में देन नहीं लगता है इन के साथ में आता है दो ठीक है तो यहाँ पर then word ना आकर word क्या आएगा two word आएगा जनरल रूल है इसे ध्यान में रखिएगा तो correct sentence क्या हो जाएगा राम is junior to sham and राम is older than Ganesh राम शाम की तुलना में जूनियर है और राम गनेश की तुलना में बड़ा है तो यहाँ पर कौन सा option right होगा इस problem के लिए option है अब next problem देखिए problem number 12 the militant entered the palace from the utmost gate with guns hidden in their clothes तेके friends इस sentence का अर्थ अगर हम निकालें तो अर्थ निकलेगा तनकवादी ने अपने कपड़ों में छिपी हुई बंदुकों के साथ अत्यंत gate से जगह में परिवेश किया utmost का मतलब होता है अत्यंत या फिर हम कह सकते हैं अधिक्तम या फिर इसका मतलब होता है पून्त या complete तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं sentence के हिसाब से ये अर्थ यहाँ पर सही नहीं लगता है इसकी जगह पर कोई और word यहाँ पर आएगा utmost word नहीं आएगा ठीक है ये ठीक नहीं है sentence के हिसाब से sentence के according तो यहाँ पर word क्या आना चाहिए word यहाँ पर आएगा outermost outermost का मतलब होता है सबसे बहारी अब आप अर्थ करके देखिए sentence का क्या निकलेगा अतंकवादीन ये अपने कपड़ों में छिपुही बंदुकों के साथ सबसे भारी गेट से जगह में प्रवेश किया जो की बिलकुल सही लगता है outermost superlative degree है out की out positive degree है outer competitive degree है और outermost superlative degree है तो यहाँ पर error है part C में इस problem के लिए कौन सा option राइट रहेगा option C अब next problem देखिए problem number 13 she can't sing much than four songs at a stage he informed तो देखिए क्या कहा गया है वाक्य में वह है एक खंड पर चार से अधिक गाने नहीं गा सकती है उसने बताया वह एक interval में चार से ज़्यादा गाने नहीं गा सकती उसने कहा उसने बताया error देखते हैं error किस पार्ट में है यूज हुआ है जो की positive degree का है लेकिन यहाँ पर sentence के according आना क्या चाहिए competitive degree का word आना चाहिए much क्या है positive degree है और much की competitive degree है क्या more तो यहाँ पर competitive degree इस्तमाल होगी much नहीं आएगा much की जगह पर use होगा more word she can't sing more than four songs at a stage he informed ठीक है तो इसे भी आप ध्यान में रखेगा कि कौन से word positive degree के हैं कौन से competitive degree के हैं कौन से superlative degree के हैं क्योंकि इन से जुड़ी भी errors भी काफी पूछी चाती हैं अब देखिए यहाँ पर कौन सा mark करेंगे हम option B क्योंकि इसी पार्ट में error हैं और अब next problem देखेंगे problem number 14 It is well knows that Mrs. Indra Gandhi was the first statement of her time क्या मतलब हुआ है इसका अर्थ क्या निकल रहा है sentence का यह अच्छी तरह से ग्यात है कि Indra Gandhi उनके समय की पहली राजनितिग्य थी पहली first word से यह अर्थ निकला है adjective है ठीक है जो की statement के लिए विश्यस्ता बता रहा है इसको describe कर रहा है लेकिन यह जो sentence है इस तरह से गलत कह सकते हैं पहली राजनितिग्य थी यह तो सही नहीं होगा और यहाँ पर कुछ और word आना चाहिए ठीक है कुछ और word आना चाहिए इसकी जगह पर कौन सा adjective यूज होगा जो appropriate word है वो यूज होना चाहिए foremost क्या मतलब होता है इसका foremost का मतलब होता है सरवादिक चर्चित notable अब अर्थ क्या निकल रहा है वो देखिए आप यह अच्छी तरह से ज्यात है कि इंद्रा गांदी उनके समय की सरवादिक चर्चित राज नितिय थी तो sentence बिलकुल सही बेट रहा है तो कहीं बार आपको देखना होगा कि जो word यूज हो रहा है sentence का भाव सही दे रहा है या फिर नहीं यहाँ पर first word यूज नहीं होगा foremost word यहाँ पर यूज होगा तो कौन सा option राइट होगा इस problem के लिए option C और अब next problem देखिए problem number 14 sorry 15 you can see this channel for the last news of the week तेकि यहाँ पर भी sentence का अर्थ निकालने पर ही आप error को समझ सकते हैं अर्थ क्या निकल रहा है क्या कोई इस तरह से कहता है और सफता में कोई अंतिम समचार हो सकता है खबरे जो हैं बनती रहती है लेकिन जब भी हम किसी channel को देखने के लिए बोलते हैं क्या कहते हैं या फिर खुद देखते हैं तो latest news के लिए देखते हैं तो यहां पर last word नहीं आएगा last word का मतलब होता है अंतिम ठीक है इस्तती या क्रम में अंतिम लेकिन इसकी जगह पर word यूज होगा latest जिसका मतलब होता है new term time को जो एक्सप्रेस करता है word तो correct sentence हो क्या जाएगा you can see this channel for the latest news of the week friends इस तरह के words को लेका अक्सर confusion बना रहता है इनके earth को लेका तो वो मैं आपको बता दूँ ताकि clear हो जाए later word यूज किया जाता है late in time के लिए ठीके जब दिरी से आने की बात हो रही हो later word यूज किया जाता है second in position के लिए second in order के लिए first position नहीं second position उसके लिए आप later use करेंगे latest word जिसका मतलब मैंने आपको बता दिया है ठीके latest word जिसका मतलब मैंने आपको बता दिया है क्या time को express करता है और मतलब क्या होता है new thumb नविन thumb ठीके नया से नया last का मतलब final in position और order यानि कि किसी भी क्रम इस्ति में जो भी antim होता है last होता है उसके लिए आप last word यूज़ करें तो कहीं बार आपको ये समझ में आएगा कि sentence का भाव क्या के रहा है उस भाव के इसाब से उस expression के इसाब से आपको कौन सा word चुनना है तो 15 जो question है उसके लिए right option रहेगा option C तो friends इस part से 15 questions 15 problems हम discuss कर चुके हैं उनको solve कर चुके हैं I hope आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा होगा पसंद आया होगा अगर पसंद आया है तो like जरू करें share करें इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ में और comment करें जिन वीवास ने subscribe नहीं किया इस channel को वो यहाँ पर click करके इसे subscribe जरूर से कर लें ताकि कोई भी नया वीडियो आप पिस न करें जब भी हम उसे upload करें हमारे इस channel